Hello student, welcome an online class in SardarVallabhbhaiPatel EnglishMedium School Yawal. मैं हूँ आपकी math teacher Dhanashree ma'am. Today we will only see the math revision. Okay okay, तो आज हम multiplication की रिवीजन देखेंगे ताकि आपको नेक्स्ट क्लास में एग्जाम्पल सॉल्व करने के लिए कोई प्रॉब्लम ना हो। तो चलो अब हम फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल हमें क्या दिखाई देता है? 359 multiply 42। Okay, but student multiplication को स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगी कि एटलीस्ट आपको 1 टू 10 तक के टेबल आने चाहिए। और मुझे पता है कि आप सभी को 1 टू 10 ही नहीं, 1 टू 20 तक के टेबल सारे लर्न है, राइट स्टूडेंट? ओके, तो स्टार्ट करते हैं। multiplication में आपको खास ध्यान रखना है कि आपको लास्ट डिजिट से मल्टीप्लाई करना है। तो नीचे वाले जो नंबर है 42, इसको हमें मल्टीप्लाई करना है 359 से। ओके, तो हम पहले स्टार्ट करते हैं 2 मल्टीप्लाई 9, क्योंकि लास्ट डिजिट से हम multiplication के लिए, एडिशन के लिए हम स्टार्ट करते हैं। अब हम लास्ट डिजिट से स्टार्ट करते हैं क्योंकि हमें पता है multiplication मैथ में multiplication हो, एडिशन हो, सब्ट्रैक्शन हो, कोई भी हो, हमें लास्ट डिजिट से ही स्टार्ट करना होता है। तो पहले हम यूनिट पोजीशन पे जो नंबर है 2, इस 2 से मल्टीप्लाई हम ऊपर वाले सभी नंबर को करेंगे, लास्ट से लेकर फर्स्ट तक। ओके, तो, अ, two two multiply nine, two nine jar eighteen. यहाँ हमने, यहाँ हमने 8 को राइट किया और 1 को कैरी किया। ओके, फिर से two five jar ten, ten plus one eleven, eleven से हमने 1 को यह कर लिया और कैरी 1 रख लिया। Two three are six plus one seven. अब ये हम हमारी multiplication हो गई। 359 को हमने 2 से मल्टीप्लाई कर लिया। ओके, तो अब हम यूनिट, यूनिट का हमारा हो गया, करेक्ट। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे 10 से। अब 10 पोजीशन पर हमारे है 4 का नंबर। ओके, तो 4 को हम मल्टीप्लाई करेंगे 9 से। 4 नाइन जार कितना होता है? 36। ओके, बट आपको फोर को मल्टीप्लाई करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात को ध्यान में रखनी होगी कि हमारा टू तो हो गया, टू से हमने सभी नंबर को मल्टीप्लाई कर लिया, मतलब टू का काम अब हो गया। अब हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। हमारा फोर टेंस की पोजीशन पे है, तो हम यहाँ राइट करेंगे ज़ीरो और फिर प्रोसेस को स्टार्ट करेंगे। Four nine jar thirty six, हमने यहाँ सिक्स को राइट कर लिया और थ्री को कैरी कर लिया। Okay, five four jar twenty, twenty plus three twenty three, three को हमने यहाँ राइट कर लिया, टू कैरी कर लिया। Okay, four three jar twelve, twelve plus two fourteen, हमने यहाँ फोर्टीन को राइट कर लिया। अब हमें इन दोनों की एडिशन करनी है। ओके, तो हम अब इसकी एडिशन करेंगे। Eight zero, eight plus zero eight, six plus one seven, seven plus three ten. यहाँ हमने ज़ीरो राइट किया और कैरी पे वन किया। फोर प्लस वन फाइव और ये वन एज it is रहेगा। तो अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल को सॉल्व करेंगे। जैसे हमने फर्स्ट एग्जाम्पल सॉल्व किया उसी तरह हमें अब सेकंड एग्जाम्पल को भी सॉल्व करना है। तो हमने क्या किया था, पहले पहले यूनिट पोजीशन पे जो नंबर है उस नंबर से हमने ऊपर वाले सभी नंबर को मल्टीप्लाई किया था। तो यहाँ पे क्या करना होगा हमें, three multiply six, then three multiply four, then three multiply two. तो थ्री सिक्स आर एटीन, एटीन को एट को मैंने यहाँ राइट कर लिया और थ्री वन कर लिया। Three four are twelve, twelve plus one thirteen, thirteen से थ्री को मैंने यहाँ राइट कर लिया और वन को कैरी कर लिया। Three two jar six, six plus one seven. जैसे हमने देखा था यूनिट से हमारा multiplication अब हो गया। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे टेन की पोजीशन को। तो हमने, हम क्या करेंगे, जो यूनिट की पोजीशन पे जो नंबर है उससे हम अब जीरो लिखेंगे यहाँ पे। फाइव सिक्स आर थर्टी, यहाँ मैंने ज़ीरो राइट किया और थ्री को कैरी कर लिया। Five four are twenty, twenty plus three twenty three. Okay, तो मैंने यहाँ थ्री को राइट कर लिया और टू को कैरी कर लिया। ओके, Five two ज़ार ten, ten plus two twelve. मैंने यहाँ ट्वेल्व को राइट कर लिया। ओके, अब हमें इन दोनों की एडिशन करनी है। Okay, eight plus zero eight, okay, three plus zero three, seven plus three ten. Ten में मैंने यहाँ जीरो राइट कर लिया और कैरी पे वन रख लिया। टू प्लस वन थ्री और one as it is. Okay, तो आपको पॉइंट समझ में आया। हमने अभी थ्री बाई टू की multiplication की। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल दूंगी जो आपको सॉल्व करके मुझे दिखाने।